प्रारंभिक दृश्य में एक व्यक्ति मिलो स्टेनफील्ड को दिखाया गया है जो ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर या एएसडी से पीड़ित है। वह न्यू जर्सी की एक सड़क पर खड़ा देखा जाता है, एक महिला पर नजर रखता हुआ नजदीकी फूलों की दुकान। इस बीच ऐसा लगता है कि वह अपने आसपास हो रही घटनाओं के समय के बारे में कुछ जटिल गणना कर रहे हैं। मिलो एक यात्री बस, एक गड्ढा, एक सड़क कलाकार और एक तेजी से चलने वाले साइकिल सवार के आने की नोट करता है। इन अवलोकनों के बाद वे सड़क पार करता है और एक पेन को एक मेल बॉक्स के ऊपर रणनीतिक रूप से रखता है जो गमले के पास है। जल्द ही उसकी योजना बनाई गई श्रृंखला प्रतिक्रिया होती है। एक टैक्सी गड्ढे पर चलती है, पानी पेन पर छिड़कता है जिससे वह जमीन पर गिर जाती है। यह सड़क कलाकार का ध्यान आकर्षित करता है जो फिर आगे बढ़ता है कलम उठाने के लिए। उसी समय तेज रफ्तार साइकिल सवार कलाकार से टकरा जाता है जिससे वह मेल बॉक्स से टकराकर फल स्टैंड पर गिर जाता है। सड़क पर अफरा तफरी मच जाती है जिससे सभी का ध्यान भटक जाता है, जिसमें बस चालक भी शामिल है। नतीजतन उसे ट्रैफिक लाइट का लाल होना दिखाई नहीं देता और उसी महिला को क्रॉस लेग मारता है। सड़क पार करते समय उसे मौके पर ही मार दिया। और लोग कहते हैं कि गणित खतरनाक नहीं है। मिलो फिर दृश्य से दूर चला जाता है, यह सुनिश्चित करने के बाद कि उसकी योजना सफल रही। दृश्य में एक एफबीआई विशेष एजेंट ओलिविया डनहम को दिखाया जाता है। वह fringe division of homeland security के लिए काम करती है, जो पैरानॉर्मल घटनाओं में विशेषज्ञता रखती है। ओलिविया लगता है कि काम पर लौट रही है। अपने सिर की चोट के कारण लंबे अंतराल के बाद जैसे ही वह फ्रांसीसी मुख्यालय में प्रवेश करती है, उसे उनके सहकर्मी चार्ली, जो टीम के पर्यवेक्षक हैं, द्वारा अभिवादन किया जाता है। इस बीच एजेंसी के प्रमुख वॉल्टरनेट बिशप एक लैब सहायक फिलिप से बात कर रहा है। रॉयल्स ओलिविया की वापसी के बारे में फिलिप कहता है कि वह एक डोपेलगैंगर हम शक्ल है जिसका नाम फॉक्स लिविया है और चिंता व्यक्त करता है कि क्या वे एक जाली टीम में शामिल कर सकते हैं। यहाँ यह खुलासा होता है कि कार्यालय के अंदर की ओलिविया असली ओलिविया नहीं है। वह असली नहीं है, वास्तव में वह एक धोखेबाज है जिसे मूल की जगह लेने के लिए लाया गया है। वॉल्टरनेट फिर इस ब्रह्मांड में ओलिविया को रखने और असली ओलिविया की यादों को खेल में डालने के पीछे अपनी प्रेरणा का खुलासा करता है। वॉल्टरनेट यह जानना चाहता है कि वह ऐसा कैसे कर सकती है। इसके लिए वह कहता है कि हमें उसे यह विश्वास दिलाना होगा कि वह यहाँ की है। फिलिप पूछते हैं अगर उसकी नई पहचान काम नहीं करती तो क्या होगा, जिस पर प्रमुख जवाब देते हैं कि वह उसके बाद जरूरी नहीं रहेगा। इसके बाद चार्ली टीम को इस प्रतीत होने वाले यादृच्छिक बस दुर्घटना के बारे में जानकारी देती है, जो उसने दावा किया है कि इस सप्ताह दो बार हुई है। पीड़ित की प्रत्येक बार मौत हो गई है। फिर उन्होंने अपने दल से सावधान रहने को कहा। स्थल जांच के लिए जाने से पहले थोड़ी देर बाद एफबीआई टीम दुर्घटना स्थल पर पहुंचती है और किसी भी सुराग या संकेत की तलाश में बढ़ जाती है। सुरागों के साथ जांच एक अन्य एफबीआई एजेंट जिसका नाम लिंकन ली है द्वारा की जाती है, जिसका चेहरा जलने के कारण खराब हो गया है। चार्ली शरीर का निरीक्षण करती है और उसकी उंगलियों के निशान से आगे की जानकारी प्राप्त करती है। वे अंततः पता लगाती है कि मृत महिला का नाम उसका नाम जूलियन है। इस बीच ओलिविया बस चालक से सवाल करती है, जो इस घटना से हिल गया है क्योंकि उसने कभी भी बस को टक्कर नहीं मारी। अब तक कोई पक्षी या जानवर नहीं। साथ ही एजेंट ली किसी भी पर्यावरणीय कारकों के संकेतों का परीक्षण करते हैं, लेकिन कुछ नहीं मिलता, कुछ नहीं। हालांकि उसे पास के स्टैंड में वही बॉल पॉइंट पेन मिलता है। मौके पर गवाहों से पूछताछ के बाद ओलिविया एजेंट ली के पास आती है और बताती है कि स्थानीय कलाकार फोन उठाने के लिए झुका था।
पेन के दौरान उसकी टक्कर एक साइकिल सवार से होती है और वे फल के स्टैंड में गिर जाता है। ये सुनने पर एजेंट ली अटकलें लगाते हैं कि कलम मुख्य तत्व है, जिससे प्रतिक्रिया की एक श्रृंखला उत्पन्न होती है, अंततः ले जाती है पीड़ित की मौत से। अगले दिन फ्रेंच मुख्यालय में एजेंट ली और चार्ली यह पता लगाने की कोशिश कर रहे हैं कि दो दिनों में हुई बस दुर्घटनाओं के बीच क्या संबंध है। एजेंट ली वही बॉल पॉइंट पेन देखते हैं पहले दुर्घटना की फोटो में, जो उसे और भी अधिक विश्वास दिलाता है कि किसी ने घटनाओं की श्रृंखला की योजना बनाई है। इसके बाद वे एक दोस्त के गणितज्ञ से बात करने जाते हैं, एस्ट्रिड, और उसे घटनाओं के बारे में बताओ। हालांकि वह दावा करती है कि कोई इंसान ऐसी घटनाओं की श्रृंखला को पूरा नहीं कर सकता। बस दुर्घटना होती है जिससे एस्ट्रिड सदमे में आ जाती है। दो प्लस दो बराबर तुम्हें बस से टक्कर लग जाती है। एफबीआई एजेंट तुरंत साइट पर पहुंचे और पाया कि इस बार पीड़ित अभी भी जीवित हैं। राहगीरों से पूछताछ करने पर उन्हें पता चला कि एक कुत्ता अचानक सड़क पार कर गया, जिससे बस नियंत्रण खो बैठी। तभी ओलिविया को एक समान बॉल पॉइंट पेन दिखाई देता है, जमीन पर गिरती है, जिससे उसे एहसास होता है कि घटनाओं की श्रृंखला अभी खत्म नहीं हुई है। अभी तक नहीं। वह चारों ओर देखती है और एक संदिग्ध मिलो को एक ओवरहेड ब्रिज से नीचे देखते हुए देखती है। कुछ ही क्षणों बाद एक आदमी काले सूट में दिखाई देता है, ईयरबड्स पहनकर सड़क पार करने के लिए आगे बढ़ता है कि शायद पैरामेडिक को अपना कोटा पूरा करना था। अपने संदेह की पुष्टि के साथ ओलिविया अपनी टीम को अलर्ट करती है और मिलो की ओर दौड़ती है। ये देखकर उसने तुरंत घटनाओं की एक और श्रृंखला की गणना की और पुल से एक साइकिल फेंक दी। इससे एक बस को अपना रास्ता बदलने और ठीक नीचे चलाने के लिए प्रेरित किया। ओलिविया उसे बंदूक की नोक पर रखती है, उसे आत्मसमर्पण करने की धमकी देती है, लेकिन मिलो पुल से कूदता है, बस की छत पर उतरता है और बच निकलता है। इस घटना के बाद मिलो वापस घर आता है और अपनी बहन मैडलिन को चिंतित पाता है। उसके लिए वो उसे बताती है कि उसे अस्पताल से कई कॉल आ रहे हैं, लेकिन वह उसे अनदेखा करता है। फिर वह उसे आत्मसमर्पण करने के लिए मनाने की कोशिश करती है, ये दावा करते हुए कि वह बहुत दूर चला गया है। हालांकि मिलो उसके कार्यों का अनुमान लगाता है और उसकी बातें पूरी करता है, उसे चुप कराता है। घोड़े का खिलौना है, उनकी माँ की याद दिलाने वाला, इससे उन्हें असहज महसूस होता है। अभी दूसरी ओर एजेंट ली अस्पताल में उनके नियमित त्वचा परीक्षण के लिए ले जाया जाता है। बर्न चैम्बर में प्रवेश करने से पहले वह ओलिविया से तीनों पीड़ितों के बीच समानताएं खोजने पर ध्यान केंद्रित करने के लिए कहता है। उसके निर्देशों का पालन करते हुए ओलिविया मुख्यालय वापस लौट आती है और दुर्घटनाओं के गवाहों से बात करने लगती है। थोड़ी जांच के बाद उसे तीनों पीड़ितों के बीच संबंध मिलते हैं और एक चिकित्सा केंद्र उन तीनों को सीधे या केंद्र से सीधे या प्रत्यक्ष रूप से संबंधित हैं। वो अपनी खोज चार्ली से साझा करती है और दोनों तुरंत इसी चिकित्सा केंद्र की ओर रवाना होते हैं। वहां पहुंचने पर ओलिविया नोटिस करती है कि एक सेट के मरीज एक ही बॉल पॉइंट पेन का उपयोग कर रहे हैं, क्योंकि वे डिजिटल उपकरणों और आईपैड्स का उपयोग नहीं कर पा रहे हैं। उन्हें वे डॉ लेविन से मिलते हैं, जो एक मुख्य डॉक्टर हैं, जो बस हादसों के तीनों पीड़ितों को पहचानता है। लेविन बताते हैं कि उन्होंने मानसिक रूप से चुनौतीग्रस्त रोगियों की मदद की है। वह उन्हें उनके मरीजों के वीडियो फुटेज भी दिखाता है जिसमें ओलिविया मिलो को देखती है। जब उसके बारे में पूछते हैं तो डॉ लेविन जवाब देते हैं कि वह है उनके मरीजों में से एक है जो उसी दवा परीक्षण से गुजरा जिसने उसका आईक्यू बहुत अधिक बढ़ा दिया। वह बताता है कि मिलो को उसके उच्च रक्तचाप के कारण अस्पताल से छुट्टी दे दी गई थी। ये लेकिन अब वह उनके कॉल का जवाब नहीं दे रहा है और जो कोई भी नियंत्रण लेने की कोशिश कर रहा है उसे मार रहा है। मिलो की बहन के बारे में जानने के बाद एफबीआई एजेंट उनकी मुलाकात करने का फैसला करते हैं, मिलो को बिना बताए। उनके लिए मिलो ओलिविया पर करीबी नजर रख रहा है, उसकी हर चाल का ध्यान रखते हुए, और उसकी अगली चाल की भविष्यवाणी करता है। बाद में चार्ली और ओलिविया माइलो के घर पहुंचते हैं, जहां माइलो उनका स्वागत करता है। वे उससे मिलो के ठिकाने के बारे में पूछते हैं, लेकिन वह अनजान होने का दावा करती है। एजेंट्स को लगता है कि वह कुछ छिपा रही है, इसलिए वे उसे मिलो द्वारा किए गए अपराधों के बारे में बताते हैं और उससे आजाद घूमने देना कितना खतरनाक है। जब चार्ली मिलो के कमरे की जांच करने जाता है तो ओलिविया अपनी दिवंगत बहन के बारे में बताती है, बताते हुए कि वे एक दूसरे की देखभाल कैसे करते थे। यह मैडलिन को उसके बारे में अधिक विवरण साझा करने के लिए पर्याप्त रूप से आराम देता है। वह बताती है कि मिलो कई घटनाओं के परिणाम को सबसे छोटे विवरण तक अनुमानित कर सकता है और वह केवल उसे खिलौना घोड़ा दिखाकर माइलो की एकाग्रता को तोड़ सकती है। ओलिविया अंततः उसे जो कुछ भी वह जानती है उसे प्रकट करने के लिए मनाने में सफल हो जाती है, यह जोर देकर कि वे नागरिकों की चिंता कर रहे हैं। मैडलिन तब उसे होटल के स्थान का खुलासा करने वाला एक नोट सौंपती है। क्या इसके बाद ओलिविया और चार्ली एस्ट्रिड के साथ मिलकर मिलो को पकड़ने की योजना पर चर्चा करते हैं। हालांकि वे जल्द ही समझ जाते हैं कि कोई भी योजना व्यर्थ, क्योंकि वह उनकी हर चाल की भविष्यवाणी कर सकता है। परिणाम स्वरूप वे किसी भी पृष्ठभूमि के बिना सीधे होटल जाने का विकल्प चुनते हैं। इस बीच माइलो को अपने होटल के कमरे में देखा जाता है। वह खिड़की से नीचे देख रहा होता है और अगले कुछ में होने वाले परिदृश्यों की कल्पना कर रहा होता है। मिनटों में अपनी क्षमता से वह भविष्यवाणी करता है कि ओलिविया और चार्ली जल्द ही पहुंचेंगे और वे उसका पीछा करेंगे। वह यह भी गणना करता है कि वह ओलिविया को उसे लुभाकर मार सकता है, एक निर्माण स्थल के चिन्हित क्षेत्र से गुजरते हुए जहां हवा बहुत पतली है और उसे सीमेंट के भार के नीचे दबा देती है। ठीक जैसा उसने भविष्यवाणी की थी, दो एफबीआई एजेंट होटल में पहुंचते हैं और माइलो उनके इंतजार में मिलता है। फिर वह निर्माण स्थल की ओर भागता है, जबकि एजेंट उसका पीछा करते हैं। ओलिविया, जो पतली हवा वाले क्षेत्र के चेतावनी संकेतों से अनजान है, उसकी ओर दौड़ती है, रोकने के बजाय इसके माध्यम से चलते हुए श्वास यंत्र पहनना। यह वास्तव में माइलो की गणना को गलत बनाता है। हमने नहीं सोचा था कि वह इतनी बेवकूफी होगी। इसके अलावा वह भी सीमेंटेड ईंटों के ढेर को चकमा देती है, जिसे मिलो ने सोचा था कि उसे कुचल देगा। खलनायक अपने गलत है और अंततः उसके द्वारा पकड़ा जाता है। इस समय ओलिविया लगभग ऑक्सीजन की कमी के कारण दम घुटने लगती है, लेकिन शुक्र है कि चार्ली सही समय पर पहुंच जाता है समय और उसे एक श्वास यंत्र में मदद करती है। इन घटनाओं के बाद चार्ली ओलिविया से पूछता है कि उसने श्वास यंत्र क्यों नहीं पहना, जिस पर वह जवाब देती है कि उसने चेतावनी को पहचान नहीं पाई। बाद में ओलिविया मेडलिन को अस्पताल ले जाती है, जहां मिलो को सुपर कंप्यूटर के साथ बातचीत करते देखा जाता है। डॉक्टर के अनुसार माइलो के मस्तिष्क में आईक्यू बढ़ाने वाली दवा दो साल से है, लंबे समय से, जिसके कारण वे प्रक्रिया को उलटने में सक्षम नहीं है। अब उसका दिमाग इतना उन्नत हो गया है जो केवल मशीनें ही आ सकती हैं। उसके विचारों को समझें जो इससे दुखी हैं। सर मेडलिन कमरे के अंदर जाती है और उसके सामने खिलौना घोड़ा छोड़ देती है।
उसी शाम ओलिविया अपने स्थान पर होती है जब उसे शांति का दर्शन होता है। एक और ब्रह्मांड से उसका प्रेमी। वह उसे बताता है कि वह इस दुनिया की नहीं है। दावे का समर्थन करने के लिए वह याद दिलाता है कि इस ब्रह्मांड के बारे में उसकी ज्ञान की कमी है। बचाई उसकी जान पहले। उसके अनुसार वह मर जाती अगर उसने चेतावनी संकेतों को पहचान लिया होता और वहीं रुक गई होती। पीटर उसे सभी यादों को याद करने की कोशिश करने के लिए प्रोत्साहित करता है। यादें और साथ ही केस की भी उससे पहले गायब हो गई। ऐसे और वीडियो के लिए सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन चालू करें और चैनल की मदद के लिए लाइक करें। देखने के लिए धन्यवाद।